और इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी full chapter along with your NCERT question answers. So sorting the materials into groups. Sortings meaning materials को अरेंज करना, मटेरियल्स को क्लासीफाई करना। मटेरियल्स क्या है? वस्तुएं। मेरे हाथ में एक येलो कलर का मार्कर है, तो ये जो येलो कलर का मार्कर है ये भी क्या है? एक मटेरियल है। और ये किससे बना है? ये बना है प्लास्टिक से। अभी आपको दिख रहा है मेरे पास है एक पेंसिल लिखने वाली, तो ये जो पेंसिल है ये किससे बनी हुई है या ये पेन किससे बना हुआ है? ये बना हुआ है हमारे पास प्लास्टिक से। और देखिए यहाँ पर लगी हुई है मेटल, ठीक है। तो ये जो हमारा पेन है या ये जो मटेरियल है ये बना हुआ है प्लास्टिक से और मेटल से। अब आप ये वाली पेंसिल देखिए, ये वाली पेंसिल किससे बनी हुई है? ये वाली पेंसिल बनी हुई है वुड से। यहाँ पर थोड़ी मेटल यूज्ड है और यहाँ पर क्या यूज्ड है? रबर यूज है। इसका मतलब जो डिफरेंट मटेरियल्स हैं वो वुड से भी बन सकते हैं, वो रबर से भी बन सकते हैं, वो प्लास्टिक से भी बन सकते हैं और वो मेटल से भी बन सकते हैं। सो, सबसे पहले देखते हैं we see around us a chair, a bullock cart, a cycle, a cooking utensils, books, clothes, toys, water stones और मैनी अदर ऑब्जेक्ट्स। हम अपने आसपास बहुत सारी वस्तुओं को देखते हैं, बहुत सारा सामान देखते हैं और इसी सामान को हम लोग बोलते हैं मटेरियल। और हम लोग चीज़ों को आइडेंटिफाई कैसे करते हैं? हम लोग उन्हें उनकी शेप से आइडेंटिफाई करते हैं, हम लोग उन चीज़ों को उनके कलर से आइडेंटिफाई करते हैं। अब देखिए ये बहुत सारे मटेरियल्स हैं। कोई ये ग्लास है, ग्लास किससे बना हुआ है? ये ग्लास जो है प्लास्टिक से भी बन सकता है और ये ग्लास जो है वुड से भी बन सकता है। इसी तरह से हमारे पास जो है ये दस्ताने हैं, ठीक है, तो ये किससे बन सकते हैं? ये लेदर से भी बन सकते हैं और ये कपड़े से भी बन सकते हैं। ये एक डॉल है, डॉल किससे बन सकती है? डॉल लेदर से भी बन सकती है, क्लोथ से भी बन सकती है, डॉल तो वुड से भी बनाई जा सकती है। So different materials are identified by their shape, their colours and different materials can be made of wood, plastic, rubber, metals. So NCERT text book का first question, name the five objects which can be made from the wood. Table, chair, doors, boat और बेड। ये कुछ एक ऐसे ऑब्जेक्ट्स हैं जो कि लकड़ी से बनाए जा सकते हैं। अब मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ NCERT text book का next question. Select those objects from the following which shine. Glass bowl, plastic toy, steel spoon और कॉटन की शर्ट। आपने इसमें बताना है कि कौन से शाइन करते हैं और कौन से शाइन नहीं करते हैं। तो देखिए ग्लास बाउल शाइन करेगा, ग्लास है तो शाइन करेगा। स्टील स्पून, स्टील जो है हमारे पास मेटल से बना है और मेटल्स क्या करती हैं? शाइन करती हैं। अब ये देखिए जैसे ये एक आयरन है, ये मेटल है और ये शाइन कर रही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है मैच द कॉलम. अब बुक में क्या होता है, बुक में तो बड़े सारे पेपर्स होते हैं, ये बुक है इसमें बहुत सारे पेपर हैं। टम्बलर, टम्बलर किस चीज़ का बना है? टम्बलर जो हमारे पास वुड से भी बनाया जा सकता है और टम्बलर ग्लास से भी बनाया जा सकता है। तो चलिए हम लोग टम्बलर जो है वो ग्लास के साथ अटैच कर देते हैं। अब चेयर, चेयर भी वुड से भी बनाई जा सकती है और चेयर तो प्लास्टिक से भी बनाई जा सकती है। इसके बाद टॉय, टॉय जो हैं वो ज़्यादातर जो हैं वो प्लास्टिक के बनाए जा सकते हैं। शूज़, शूज़ आप लोग लेदर के साथ अटैच कर सकते हो। मोर देन वन ऑप्शंस भी आ सकती हैं। जो ये टम्बलर है आपका, ये ग्लास का भी बन सकता है, ये वुड का भी बन सकता है और ये प्लास्टिक का भी बन सकता है। शूज़ जो हैं ये लेदर के भी बन सकते हैं और शूज़ प्लास्टिक के भी। अब आप लोगों के लिए होम एक्टिविटी है। आप लोगों ने कुछ एक मटेरियल्स के नाम लिखने हैं जो कि वुड के बने हैं, प्लास्टिक के बने हैं, कुछ एक मटेरियल जो कि पेपर से बना है और बना है क्लॉथ से। इस वीडियो का नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए चैनल ssc preparation को विजिट करें।